तो आज हम लोग जानेंगे Computer है क्या full Explanation के साथ, उसके बाद हम लोग जानेंगे ये वर्क कैसे करता है, उसके बाद जानेंगे इसका कंपोनेंट क्या है, कंपोनेंट के बाद जानेंगे इसका कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, कैरेक्टरिस्टिक्स जानने के बाद कुछ हम लोग एग्जाम में आने वाला full form जानेंगे Computer के बारे में, cpu के बारे में, RAM ROM के बारे में। उसके बाद हम लोग जानेंगे मेमोरी क्या होता है, उसके बाद लास्ट का जो है generation of computer के बारे में जानने वाले हैं। इतना टॉपिक रहेगा आज का, तो चलिए शुरू से शुरू करते हैं। तो शुरू करता हूँ what is computer full explanation के साथ। तो जो आंसर है, computer is an electronic device developed by Charles Babbage near by nineteen century. Computer एक बिजली से चलने वाला मशीन है जिसको डेवलप किया था चार्ल्स बेबेज ने। ये जो नाम चार्ल्स बेबेज का है ये याद रखना, आपको एमसीक्यू में बहुत बार पूछा जाता है कि Computer को डेवलप किसने किया है, तो इसका नाम जो है चार्ल्स बेबेज है, नियर बाय नाइनटीन सेंचुरी में किया था। इसका काम देख लेते हैं। It take inputs data from the input device, stores and process it and produce output. ये क्या करता है, इनपुट डेटा लेता है फ्रॉम इनपुट डिवाइस से और उसको स्टोर कर लेता है। अब इनपुट डिवाइस बोले तो आपका कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया। कीबोर्ड माउस से ये क्या करता है, इनपुट डेटा लेता है। इनपुट डेटा लेने के बाद ये स्टोर कर लेता है, उसके बाद उसको प्रोसेस करता है, उसके बाद ये रिजल्ट देता है, प्रोड्यूस आउटपुट करता है। तो यहाँ पे जो डायग्राम देख रहे हैं, इनपुट लेता है, उसके बाद प्रोसेस करता है, उसके बाद ये आउटपुट देता है। इनपुट कैसे लेता है, ये इनपुट डिवाइस से लेता है, आपका कीबोर्ड माउस से इनपुट डिवाइस से इनपुट डेटा लेता है, उसको प्रोसेस करता है, उसके बाद ये क्या देता है, रिजल्ट देता है, आउटपुट देता है। अब चलेंगे कंपोनेंट ऑफ Computer के पास। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपके स्क्रीन पे शो हो रहा होगा कंपोनेंट्स ऑफ Computer. दो टाइप्स का कंपोनेंट होता है, एक हार्डवेयर एक सॉफ्टवेयर। इसका जो डिफरेंस है इसका मैं वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप लोग वहां से देख सकते हैं। हार्डवेयर सॉफ्टवेयर का जो डिफरेंस होता है उसका मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। तो हार्डवेयर बोले तो आपका इनपुट डिवाइस हो गया, इनपुट डिवाइस बोले तो आपका कीबोर्ड माउस जो है इनपुट डिवाइस है। आउटपुट डिवाइस ये भी हार्डवेयर है। आउटपुट डिवाइस बोले तो मॉनिटर हो गया, प्रिंटर हो गया, उसको आउटपुट डिवाइस बोला जाता है। उसी तरह से स्टोरेज डिवाइस, ये आपका स्टोरेज डिवाइस जो है ये क्या हो गया, आपका ब्रेन हो गया, मेमोरी, ये मेमोरी हो गया स्टोरेज डिवाइस। स्टोरेज डिवाइस में प्राइमरी मेमोरी होता है, सेकेंडरी मेमोरी होता है, ठीक है। इसको मेमोरी बोला जाता है, ब्रेन बोला जाता है। ये cpu है, ठीक है। cpu जो है ये आपका Computer का हार्ट हो गया, ये याद रखना है, ठीक है। ये जो है input device, output device, storage device, cpu, ये हार्डवेयर होता है, ठीक है। सॉफ्टवेयर में क्या आता है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर आता है, एक सिस्टम सॉफ्टवेयर आता है। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्या होता है, जैसे हम लोग चलाते हैं M S Word, M S Excel, ठीक है, माइक्रोसॉफ्ट जो है वो सॉफ्टवेयर है। सिस्टम सॉफ्टवेयर बोले तो ऑपरेटिंग सिस्टम का लिनक्स हो गया, आपके पास विंडोज़ का हो गया, ये सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है। तो सॉफ्टवेयर दो टाइप का है, application software, system software. I hope आप लोग को सॉफ्टवेयर भी समझ में आ गया होगा। इतना समझने के बाद हम लोग चलेंगे आगे की तरफ, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ Computer की तरफ। तो यहाँ पे आप लोगों को शो हो रहा होगा, तो चलिए ये आपको बता देता हूँ। characteristics of Computer में पहले नंबर पे आता है स्पीड। तो स्पीड जो है इस Computer का एक कैरेक्टरिस्टिक है, विशेषता है। आप कोई कुछ भी सर्च करेंगे Computer में जाके तो उसका स्पीड जो होता है Computer का बहुत फास्ट होता है, एक दो सेकेंड में ही आपका आंसर दे देता है। इसलिए इसका कैरेक्टरिस्टिक में स्पीड आता है, क्योंकि स्पीड Computer का बहुत ज़्यादा होता है। आप जाकर कहीं पे सर्च करेंगे Computer में, आपका फाइल कहीं पे भी होगा तो वो सेकेंड में आपका दे देगा। उसके बाद एक्यूरेसी भी इसका कैरेक्टरिस्टिक्स में आता है, विशेषता में आता है। एक्यूरेसी का मतलब होता है ये जो Computer है आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देता है, वो भी एक्यूरेट रिजल्ट देता है, आपको रॉन्ग रिजल्ट नहीं देता है। दूसरा कोई मशीन होगा तो आपको रॉन्ग रिजल्ट दे सकता है, पर ये Computer जो है ये हंड्रेड परसेंट ही रिजल्ट देता है, इसलिए इसका कैरेक्टरिस्टिक्स जो है Computer का एक एक्यूरेसी भी है। उसके बाद स्टोरेज। अब स्टोरेज जो है Computer का बहुत ज़्यादा होता है, आजकल टीबी में भी होता है, one T B, two T B, three T B, ठीक है। पहले थोड़ा कम में आता था, अभी तो टीबी में भी आने आने लगा है। तो स्टोरेज जो है Computer का बहुत ज़्यादा है, अब बहुत ज़्यादा होता है, ये बहुत बातें को स्टोर करके रखता है, इसलिए स्टोरेज भी एक अच्छा विशेषता है इसका। एक है क्विक डिसीजन, ये क्विक डिसीजन लेता है। आप कुछ भी सर्च करेंगे ना तो ये डिसीजन बहुत जल्दी ले लेता है, वो भी एक्यूरेसी के साथ में लेता है। तो ये क्विक डिसीजन जो है ये भी एक खास विशेषता है Computer का। उसके बाद यहाँ पे लास्ट का जो है रिपीटेड कैपेबिलिटी। आप ये मशीन है, ठीक है, रिपीटेड कैपेबिलिटी का मतलब है आप इंसान हो या कुछ कोई भी काम कोई करता है तो एक ही काम करते करते बोर हो जाता है, पर Computer ऐसा नहीं है। Computer क्या करता है, रिपीटेड कैपेबिलिटी रखता है। आप एक ही काम को सौ बार कराए, हज़ार बार कराए, लाख बार कराए, ये बोर नहीं होगा, उसको आराम से करेगा एक्यूरेसी के साथ, क्विक डिसीजन के साथ। तो इसका यहाँ पे रिपीटेड कैपेबिलिटी जो है ये भी एक कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ Computer में आता है। अब बात करने वाले हैं कुछ फुल फुल फॉर्म की, तो चलिए फुल फॉर्म जान लेते हैं। आप कोई फुल फॉर्म जाने या ना जाने, Computer cpu, RAM, ROM का फुल फॉर्म जान लेना, क्योंकि आपको कहीं पे भी पूछा जा सकता है। कोई भी बच्चे लोग, सर लोग या कोई भी इंसान आपको Computer का फुल फॉर्म पूछेगा, cpu का फुल फॉर्म पूछेगा, रैम का पूछेगा, रोम का पूछेगा। तो चलिए जान लेते हैं Computer का फुल फॉर्म क्या होता है। Commonly operating machine purposely used for technology and educational research. तो यहाँ पे सी का मतलब हो गया कॉमनली, ओ का मतलब हो गया ऑपरेटिंग, एम का मतलब होता गया मशीन, पी का मतलब हो गया पर्पजली, यू का मतलब हो गया यूज्ड, for technology. T का मतलब हो गया टेक्नोलॉजी एंड ई का मतलब हो गया एजुकेशनल, आर का मतलब रिसर्च। ये Computer का फुल फॉर्म है। cpu का देख सकते हैं सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, ये जो है हार्ट ऑफ Computer, हार्ट है Computer का cpu। रैम का है रैंडम एक्सेस मेमोरी, रोम का होता है रीड ओनली मेमोरी। ये दोनों है, ठीक है। ये दोनों कौन सा मेमोरी आता है? रैम रोम का जो डिफरेंस है ये भी आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहाँ पे आप लोग जाकर देख लेना। ये दोनों जो है रैम रोम ये प्राइमरी मेमोरी में आता है, random access memory, read only memory. इन दोनों का जो डिफरेंस है ये भी आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहाँ पे देख लेना। cpu जो है ये हार्ट ऑफ Computer होता है, इसके बिना हम लोग Computer रन नहीं कर सकते। चलिए आगे की तरफ चलते हैं, cpu की तरफ चलते हैं, थोड़ा जान लेंगे cpu क्या है। cpu को दो पार्ट में डिवाइड किया हुआ है, ALU और एक है CU। ALU का मतलब होता है अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट। इसका मतलब क्या है, आपको मैथ का कोई भी टास्क ऑपरेट करना हो, आपका एडिशन हो, सब्ट्रैक्शन हो, मल्टीप्लिकेशन हो, आप ALU से कर सकते हैं। CU का मतलब होता है कंट्रोल यूनिट, यहाँ पे कंट्रोल है, ठीक है, ये O है, चलिए इसको O बना देता हूँ पहले। ये क्या हो गया, C O N T R O L, control unit. आपका Computer में जितना भी टास्क होता है ये कंट्रोल यूनिट ही उसको कंट्रोल करता है। तो cpu में ALU, CU का काम यही होता है, आपने जान लिया। आगे की तरफ चलेंगे मेमोरी की तरफ। सो मेमोरी जो है यहाँ पे देख सकते हैं, मेमोरी तीन टाइप में डिवाइड किया हुआ है, HDD, hard disk drive, RAM, ROM. RAM ROM जो है random access memory, read only memory, ये दोनों जो है ये प्राइमरी मेमोरी होता है। Hard disk drive secondary memory होता है, ठीक है। तो ये भी आप लोग जान गए। अब चलेंगे हम लोग generation of Computer की तरफ। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग generation of Computer के बारे में, ठीक है। सो generation of Computer जो है फर्स्ट जनरेशन के बारे में पहले बात करेंगे। इसमें जो कोर एलिमेंट यूज हुआ था, ठीक है, वैक्यूम ट्यूब यूज हुआ था। कोर एलिमेंट कौन सा यूज हुआ था, वैक्यूम ट्यूब। इसका टाइम पीरियड जो था फर्स्ट जनरेशन का वो था 1946 से लेकर 1959 तक। ये जो टाइम पीरियड है बहुत सारे बुक में इधर उधर दिया होता है, आप लोग इसको बेस मान सकते हैं। उसी तरह से सेकेंड जनरेशन का जो Computer आया उसमें ट्रांजिस्टर कोर एलिमेंट यूज हुआ था। इसका जो टाइम पीरियड था 1959 से 1965 तक था, ठीक है। उसी तरह से थर्ड जनरेशन का जो Computer आया उसमें इंटीग्रेटेड सर्किट यूज हुआ था। इंटीग्रेटेड इसको बोला जाता है I N T E G R A T E D circuit. उसका जो टाइम पीरियड था 1965 से 1971 था, 1971 तक था। ICS जो है कोर एलिमेंट है, सो आप लोग लिख सकते हैं थर्ड जनरेशन में जो कोर एलिमेंट यूज हुआ था इंटीग्रेटेड सर्किट यूज हुआ था, जिसका टाइम पीरियड 1965 से 1971 तक था। उसी तरह से फोर्थ जनरेशन Computer जो है इसमें लार्ज स्केल इंटीग्रेटेड सर्किट्स, ठीक है, जिसको वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन भी बोला जाता था, very large scale integrated circuit भी बोला जाता है, VLSI यहाँ पे देख सकते हैं।
उसका जो टाइम पीरियड था 1971 से 1985 तक था। सो कोर एलिमेंट जो यूज हुआ था फोर्थ जनरेशन में वो V L S I, L S I, C S use हुआ था, आप लिख सकते हैं एग्जाम में। फिफ्थ जनरेशन जो Computer है ऑनवर्ड्स 1985 अभी तक चल रहा है, 1985 से अभी तक चल रहा है फिफ्थ जनरेशन का Computer, जिसमें कोर एलिमेंट जो यूज हुआ था यू एल एस आई यूज हुआ था। यू एल एस आई का जो फुल फॉर्म है आप नीचे देख सकते हैं। यू एल एस आई का फुल फॉर्म क्या है, ultra large scale integrated circuit, ठीक है। ये कोर एलिमेंट है आपका फिफ्थ जनरेशन का कोर एलिमेंट यूज हुआ था, ये टेक्नोलॉजी यूज हुआ था यू एल एस आई। आपको फोर्थ जनरेशन में टेक्नोलॉजी यूज हुआ था वी एल एस आई का, थर्ड जनरेशन में I S C S, I C S का टेक्नोलॉजी यूज हुआ था, सेकेंड में ट्रांजिस्टर का, फर्स्ट जनरेशन में वैक्यूम ट्यूब का। तो इतना हम लोग जान लेंगे तो बहुत अच्छा होगा। आई होप आप लोग को वीडियो अच्छा लगा हो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, कमेंट करना और सब्सक्राइब जरूर कर देना हमारे चैनल को, और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। अगर आपको ये नोट चाहिए तो ये भी आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, पीडीएफ फाइल में आप लोग वहाँ से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए चलता हूँ, बाय बाय। इस वीडियो को ज़रूर शेयर कर देना।